नमस्कार दोस्तों, Garden gyan चैनल में आप सभी का स्वागत करता हूं। आज मैं आपके लिए लाया हूं Allamanda का plant और वो भी दोस्तों रेयर plant है, क्योंकि इसका कलर देखिए Red Allamanda है और बहुत सारे एरिया में आप देखे होंगे इसका आपका पीच आता है और क्रीम कलर आता है, पिंक आता है और येलो तो कॉमन है दोस्तों, लेकिन ये रेड मिलता नहीं है और रेड अभी नया ही निकला है। और रेड देखिए मैं ले आया हूँ और ये नया plant है मेरे पास। और देखिए ये सीज़न बहुत बढ़िया है Allamanda को लगाने के लिए, क्योंकि जून July August में बहुत बढ़िया ये फूल देता है दोस्तों। एक के बाद एक इसमें बर्ड्स बनते रहते हैं। और ये plant देखिए मुझे गमले के साथ मिला और इसका प्राइस है टू हंड्रेड रुपीज़। तो दोस्तों plant काफ़ी महंगा है, क्योंकि Allamanda मिल जाता है आपको अस्सी रुपया सत्तर रुपया में मिल जाता है, लेकिन वो कॉमन कलर रहता है। और ये जो है रेड वाला ये नया निकला है, इसीलिए काफ़ी कॉस्टली है और एक दो साल में इसका प्राइस भी कम हो जाएगा। दोस्तों रेयर plant सब कलेक्शन करने के लिए मुझे अच्छा लगता है और प्राइस जितना भी हो फ़र्क नहीं पड़ता है, क्योंकि ये plant आपके पास परमानेंटली आता है, ये एक Permanent plant है। तो इसके केयर के बारे में आज थोड़ा जान लेते हैं। पहला बात है इसका केयर बहुत इजी है दोस्तों। और ये देखिए देखने में बिल्कुल मांडाविला जैसा दिख रहा है, मांडाविला का रेड जो आता है उसी तरह का फ्लावर दे रहा है। और फ्लावर उतना बड़ा नहीं है, फ्लावर साइज में दोस्तों छोटा तो नहीं बोलूँगा, मीडियम साइज में है। और बहुत बढ़िया कलर आया है। देखिए कलर अगर देखेंगे आप एक्चुअल लाल नहीं है ये दोस्तों, आपका थोड़ा ये बरगंडी कलर में है और सेंटर देखिए ब्लैक जैसा दिख रहा है। और बहुत बढ़िया फूल आया है दोस्तों और ये फूल लास्टिंग करेगा आपका छः सात दिन और उसके बाद बाकी फूल सब आएंगे। तो ये बारिश के महीने में मानसून टाइम में बहुत बढ़िया पौधा है। और ये दोस्तों इसका अगर मिट्टी की बात करेंगे तो नॉर्मल गार्डन सॉइल सेवेंटी परसेंट और थर्टी परसेंट आप लीजिए गोबर का खाद या वर्मी कंपोस्ट। और ये देखिए ये जो मिट्टी दिए हैं कोलकाता का जो चिकनी मिट्टी आता है उसमें लगा हुआ है और उसके साथ धान का जो छिलका है वो मिक्स हुआ है। तो ये दोस्तों पॉट में अभी रहेगा, इसको मैं डिस्टर्ब नहीं करूँगा। और नीचे अगर रूट निकलेगा तो मैं इसे रिपोर्ट करूँगा, कुछ दिन इसमें रहने देते हैं। और जो भी plant आप लेते हैं चेक कीजिएगा, नीचे से अगर आपका रूट निकला हुआ है तो रूट बाउंड होने का चांस रहता है, तो तभी आप इसको रिपोर्ट कीजिए। और वैसे भी प्लास्टिक पॉट में रिपोर्ट करना बहुत आसान है, आराम से plant निकल आता है। मिट्टी के पॉट में थोड़ा दिक्कत होता है दोस्तों, तो प्लास्टिक के पॉट में ये लगा हुआ है। और plant का देखिए ब्रांच भी तीन ब्रांच निकला है।
और इसको जितना आप बूसी करेंगे उतना फ्लावरिंग करेगा दोस्तों, इसको प्रूनिंग चाहिए। और अभी बर्ड्स लग गया है तो प्रूनिंग नहीं कर पाएंगे, तो इसीलिए गर्मियों से पहले इसको प्रूनिंग किया जाता है। और ये कटिंग के थ्रू प्रोपागेट होता है, तो इसका नोड एरिया के नीचे अगर आप काटते हैं और इसको रूट हार्मोन में डिप करके लगाते हैं तो बहुत बढ़िया रहता है। और यहाँ पे आप स्पैगनम मॉस दे के, रूट हार्मोन दे के बांध भी सकते हैं दोस्तों, नोड एरिया से रूट भी आ जाता है। तो Allamanda का प्रोपागेशन बहुत तरीके से होता है। और ये दोस्तों प्लांट अभी नया है मेरे पास और छोटा है, तो इसका कटिंग मैं नहीं करूँगा, तो कुछ दिन ऐसे रहने देते हैं और बाद में इसका प्रोपागेशन करेंगे। तो ये प्लांट कोलकाता में बहुत अवेलेबल हो गया है दोस्तों और हर नर्सरी में मिलने लगा है, लेकिन इंडिया के बाकी साइड ये रेयर पौधा है। और अभी आप लोग भी अगर ये प्लांट को देख चुके हैं तो कमेंट करके लिखिएगा, और नया देख रहे हैं तो भी कमेंट करके बताइएगा। सनलाइट की अगर बात करें तो फुल सन पसंद करता है, अगर सनलाइट नहीं आता है तो इसमें फ्लावरिंग कम हो जाता है दोस्तों। तो ऐसे एरिया में आप रखिए जहाँ पे सनलाइट मिले इसको, और मॉइस्चर चाहिए इसको। गमले का मिट्टी कभी ड्राई नहीं होना चाहिए, नहीं तो फूल आपका सूख जाता है और बर्ड्स भी सूख जाता है दोस्तों। और ये ड्रॉट टॉलरेंस plant है, तो पानी अगर आप एक दिन नहीं भी देते हो तो नेक्स्ट डे दे देते हो तो बहुत बढ़िया रहता है। और ज़्यादा ओवर वाटरिंग मत कीजिएगा और ड्रेनेज होल को चेक कीजिएगा। ये दोस्तों ड्रेनेज होल अच्छा नहीं रहने पर रूट रॉट होने का भी चांस रहता है, मुरझा जाता है ये प्लांट। नीचे अगर आपका प्लांट लगा हुआ है तो बहुत बढ़िया है, और गमले में अगर है तो लिमिटेड एरिया रहता है, तो रूट बाउंड होने पर बड़ा गमला देना चाहिए। जो गमले में लगा हुआ है उससे थोड़ा बड़ा गमला में आपको शिफ्ट करना होता है। और फर्टिलाइज़र भी दोस्तों इसका ग्रोइंग सीजन में रेगुलर देना पड़ता है। एन पी के उन्नीस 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 वो एक बैलेंस फर्टिलाइज़र है, और वो अगर आप देते रहेंगे तो इसमें कलियां और फूल बनते रहेंगे। और पत्ता से आपको पता चलेगा प्लांट हेल्दी है या नहीं। अगर पत्ता में स्पॉट आ रहा है या फिर कुछ पत्ता मोड़ रहा है तो आप जान लीजिएगा इसमें फर्टिलाइज़र देने का टाइम आ गया है। डिजीज़ की बात करें तो इसमें कुछ खास डिजीज़ लगता नहीं है, मिलीबग लगते हैं इसके ये फूलों के नोड एरिया पर। और अगर ऐसा दिखता है तो आप नीम ऑयल का स्प्रे कर सकते हैं और इमिडाक्लोप्रिड का स्प्रे कर सकते हैं लाइट डोज। तो दोस्तों ये पौधा आपको कैसा लगा कमेंट करके लिखिएगा, और ऐसे नए नए पौधे और जानकारियाँ पाने के लिए को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। फिर मिलते हैं और एक नए वीडियो में नई जानकारी के साथ, नए पौधों के साथ। नमस्कार।